एक बहुत ही दुखद खबर हमारे सामने आ रही है दोस्तों, हमारे प्रिय अभिनेता Sushant Singh Rajput जी की मृत्यु हो चुकी है। कहा जा रहा है कि इन्होंने सुसाइड कर लिया मुंबई में अपने फ्लैट में। एग्जैक्ट रीजन क्या है इनकी डेथ का, ये तो जब पूरी तरीके से पुलिस की रिपोर्ट एंड में सामने आएगी तभी मालूम पड़ेगा। तो ये एक बड़ी ही दुखद खबर है दोस्तों। मैं ये वीडियो क्यों बना रहा हूँ, बहुत सारे लोग बोलेंगे कि मैं ये वीडियो क्यों बना रहा हूँ, मेरे चैनल का तो एजुकेशनल एस्पेक्ट है। तो देखिए, बहुत सारे लोग, बहुत सारे मेरे स्टूडेंट्स मुझे ये मैसेज करते रहते हैं दोस्तों कि इंस्पिरेशन की कमी हो जाती है सर, थोड़ी इंस्पिरेशनल वीडियोस बनाइए। हम लोग पढ़ाई करते करते कभी कभी बहुत ज़्यादा डिप्रेस से हो जाते हैं। तो इनफैक्ट अगर आपको पढ़ाई करते वक्त या लाइफ में कोई भी चीज़ करते वक्त अगर डिप्रेशन होता है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, क्योंकि यहाँ पे हम लोग Sushant Singh Rajput के लाइफ के अचीवमेंट्स को देखेंगे। और ये जो अचीवमेंट्स मिले हैं ना इनको, आसानी से नहीं मिले हैं, इसके लिए इन्होंने भी स्ट्रगल किया। हम हालाँकि वो आउटराइट वाला स्ट्रगल नहीं है कि भाई बिल्कुल ही गरीबी से उठे और खाने को नहीं था और इतने बड़े बन गए, ये तो नहीं है दोस्तों, बट सच में बहुत बड़ा स्ट्रगल, क्योंकि बॉलीवुड जैसी जगह पे अपनी पहचान बनाना, एक ऐसी जगह जहाँ पे जितने भी एक्टर्स या एक्ट्रेसेस आपको नजर आते हैं, तो जो बड़ी बड़ी एक्टर्स ज्यादातर किसी डायरेक्टर की बेटी हैं या फिर जो एक्टर हैं वो किसी बहुत बड़े डायरेक्टर या किसी और एक्टर के बेटे हैं। तो जो इंडस्ट्री, बॉलीवुड जैसी इंडस्ट्री जो कि काफी हद तक स्टार किड्स से डोमिनेटेड है, वहां पे एक पर्सन अपने दम पे उठ के बिना किसी सपोर्ट के सामने आके अपना नाम बनाता है। इसीलिए यहाँ पे हम लोग इनकी बायोग्राफी को देखेंगे और उससे कुछ सीखने की कोशिश करेंगे। आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक जरूर मार दीजिए दोस्तों, प्लीज शेयर कर दीजिए ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग देख सकें। ये देखिए फ्रेंड्स, Sushant Singh Rajput जी का लास्ट इंस्टाग्राम पोस्ट है तीन जून का। इंस्टाग्राम के थ्रू ये अपने फैंस के साथ जुड़े हुए जुड़े रहते थे हमेशा। सबसे खास बात दोस्तों ये है देखने वाली कि जो उनकी लास्ट मूवी आई थी छिछोरे 2019 में, मैं भी उसे देखने गया था। वहां पे Sushant Singh Rajput और इनके अगेंस्ट में जो एक्ट्रेस थी श्रद्धा कपूर, ये एक एल्डरली कपल का रोल प्ले कर रहे थे और इनका एक बेटा था जो कि सुसाइड अटेम्प्ट करता है लेकिन वो बच जाता है। तो उसको ये लोग कहते हैं ना कि उसको ये लोग सिखाते हैं कि भाई सुसाइड की तरफ मत जाओ। इस मूवी से एक मैसेज दिया है और ये मैसेज दिया गया कि भाई सुसाइड गलत है, सुसाइड नहीं करना चाहिए। और अब हमारे सामने एक न्यूज निकल के आ रही है कि Sushant Singh Rajput ने खुद सुसाइड कमिट कर लिया। थर्टी फोर ईयर्स के थे। कहा जा रहा है कि पिछले कई महीनों से डिप्रेशन में थे। हालाँकि एग्जैक्ट कॉज कि ये क्यों डिप्रेशन में थे ये हमें नहीं पता है। हमारा काम है इनके अचीवमेंट्स को देखना, क्योंकि इनके अचीवमेंट्स बहुत बड़े हैं। यहाँ देखिए इंस्टाग्राम का पोस्ट है, अपनी माता जी को याद कर रहे हैं। इनकी माता जी का निधन हो गया तो 2002 में। ये पोस्ट इन्होंने 3 जून को किया है दोस्तों। यहाँ देखिए उन्होंने क्या लिखा है, Blood past evaporating from tear drops, unending dreams carving an arc of smile and a fleeting life negotiating between the two. एक पैरेलल ही पोस्ट मुझे और इंटरनेट पे जब मैंने सर्च मारा तो मिला, वहां पे इवेपोरेटिंग की जगह बस कंडेंस्ड है।
कुल मिला के इस पोस्ट के थ्रू Sushant Singh Rajput यही बोलना चाह रहे हैं कि जो धुंधला पास्ट है, जो कि हमारे आंसुओं के साथ इवेपोरेट कर जाता है, उड़ जाता है, हम भूल जाते हैं, और हमारे अनएंडिंग ड्रीम्स, वो ड्रीम्स जो हमारे चेहरे पे स्माइल लाते हैं, इन दोनों के बीच में है हमारी जिंदगी, फ्लीटिंग जिंदगी जो कि बहुत छोटी है और इन दो चीजों के बीच में निगोशिएट करती रहती है। ये एक डीप साइकोलॉजिकल थॉट है, हो सकता है अपनी माता जी को याद करके उन्होंने ये थॉट लिखा हो। इस पोस्ट को लेके बहुत सारी बातें कर रहे हैं लोग अखबारों में, सोशल मीडिया पे। अब देखा जाए अगर Sushant Singh Rajput जी के लाइफ को देखो, अगर आप पिछले, अ, कुछ पिछले साल की अगर हम देखें दोस्तों, मैंने इनका ट्विटर अकाउंट खोला और ट्विटर अकाउंट से जब मैंने इनके पोस्ट को निकाला, वहां पे मैंने आपके सामने स्क्रीनशॉट्स दे रखे हैं। ये देखिए, 10 अक्टूबर की पोस्ट है, 8 अक्टूबर की पोस्ट है, 7 अक्टूबर की पोस्ट है। ये काफी लाइवली पर्सन थे, सोशल एक्टिविटीज में काफी इन्वॉल्व थे, घर में बैठने वाले पर्सन नहीं थे दोस्तों। इन्होंने अपनी लाइफ में अपने 50 ड्रीम सेट किए थे और उनका यह था कि मैं इन 50 के 50 ड्रीम्स को पूरा करूंगा। आप देखिए यहाँ पे तीसरे नंबर का ड्रीम है कि ये एक क्रिकेट मैच को लेफ्ट हैंडेड खेलेंगे। 25वें नंबर का ड्रीम है कि ये डिज्नीलैंड जाएंगे। थर्टी थर्ड नंबर का ड्रीम है कि ये ज्यादा से ज्यादा वुमेन्स को सेल्फ डिफेंस सीखने में मदद करेंगे। तो यहाँ पे इन्होंने एक वीडियो भी डाली है जहां पे एक आर्मी कैंप में ये वुमेन्स को सेल्फ डिफेंस की ट्रेनिंग दे रहे हैं। तो बहुत हद तक ये इन्वॉल्व थे दोस्तों सोशल कॉजेज में। और केवल एक्टर नहीं थे, ये एंटरप्रेन्योर भी थे दोस्तों। इन्होंने अपने कुछ, कुछ एंटरप्राइजेस में भी इन्वेस्ट किया है और साथ साथ ही फिलेंथ्रोपिस्ट भी थे। सोशल और इकोनॉमिक इश्यूज में लोगों की मदद करने में पूरी तरीके से तत्पर थे। अब देखते हैं कि इनकी शुरुआती लाइफ कैसी है। उससे पहले हम देखते हैं दोस्तों, ये अपनी मां के साथ बहुत अटैच थे। देखिए यहाँ पे अपनी मां के बारे में उन्होंने क्या लिखा है, as long as you were I was, not just in your memories I came alive, now just in your memories I come alive, like a shadow just a flicker, time doesn't move here. कहने मतलब यह है कि जब तक आप थी मां तब तक मैं था, अब जब सिर्फ आपकी यादें आती हैं तभी मैं अलाइव होता हूं, नहीं तो मैं नहीं होता हूं। आपकी यादों में ऐसा लगता है कि टाइम रुक गया है, सब कुछ बहुत खूबसूरत है, और जब वो यादें चली जाती हैं कुछ भी खूबसूरत नहीं रहता। तो उसके आगे क्या लिख रहे हैं, माँ आपको याद है, you promise that you would be with me forever and I promise you that I would keep smiling no matter what. It seems we both were wrong mother. आपने मुझसे प्रॉमिस किया था कि आप मेरे साथ हमेशा रहोगी और मैंने आपसे प्रॉमिस किया था कि मैं हमेशा स्माइल करता रहूंगा, और हम दोनों गलत थे। इस कोट से, इस, इस स्टेटमेंट से आप इस बात का अंदाजा लगा सकते हैं दोस्तों कि Sushant Singh Rajput अपनी मदर के कितना क्लोज थे, बहुत ज्यादा क्लोज थे। इनका जन्म कब हुआ दोस्तों? तो 21 जनवरी 1986 को Sushant Singh Rajput का जन्म हुआ पटना में। इनका जो एंसेस्ट्रल होम है, बिहार की एक डिस्ट्रिक्ट है पूर्णिया डिस्ट्रिक्ट, वहां पे इनका एंसेस्ट्रल होम है। इनकी एक बड़ी बहन है मीतू सिंह। वैसे तो इनकी चार बहनें हैं, तो इनकी बहन मीतू सिंह ये स्टेट लेवल के क्रिकेटर हैं दोस्तों।
इनकी माता जी की डेथ हो गई 2002 में। इनके जो फादर थे, वो गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में एज एन इंजीनियरिंग काम करते थे। जब ये ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में थे, तब इनकी माता जी गुजर गई दोस्तों। 2002 की बात है और उसी साल ये लोग पटना छोड़ के दिल्ली आ गए। अगर Sushant Singh Rajput जी की पढ़ाई की बात किया जाए तो पटना में सेंट कैरन हाई स्कूल में इन्होंने अपनी पढ़ाई की और दिल्ली आके इन्होंने कुलाची हंसराज मॉडल स्कूल को ज्वाइन किया। बड़ी ही दुखद स्टोरी इन्होंने बताई है। ये जो वर्ड्स यहाँ पे लिखे हुए हैं इस स्लाइड में दोस्तों, ये Sushant Singh Rajput ने खुद बोले हैं। ये इनके खुद के कहे हुए वर्ड्स हैं। बहुत सारे मीडिया इंटरव्यूज़ है Sushant Singh Rajput के जो मैंने पढ़े हैं। और हिंदू में जो भी इंफॉर्मेशन सॉरी विकिपीडिया में जो भी इंफॉर्मेशन दी गई है Sushant Singh Rajput को, वो सारे के सारी उन्हीं न्यूज़पेपर आर्टिकल से लेके आई गई है। इनफैक्ट अगर आप विकिपीडिया को न्यूज़ को उठा के देखोगे ना तो उसके साथ जो न्यूज़पेपर के जो सोर्सेज हैं, जो भी उनके आर्टिकल्स हैं टाइम्स ऑफ़ इंडिया में, इंडियन एक्सप्रेस में, वो सारे खोल खोल के मैंने पढ़े हैं। और कुछ इंस्पायरिंग इनकी लाइफ से रिलेटेड मैं आपके लिए लेके आया हूँ। तो जब ये बारहवीं कक्षा में थे, जिस रात इनकी माता जी की मृत्यु हुई, उससे पहले इनकी माता जी का इनको कॉल आया और वो रो रही थी। और रोते रोते उन्होंने बोला कि बेटा अपना ध्यान रखना। और उसी रात उनकी माता जी को ब्रेन हेमरेज आया और उनकी मृत्यु हो गई। Sushant Singh Rajput का यह बोलना है कि मैं अपनी माता के इतना करीब था कि मैं अपने पापा के कभी उतना करीब पहुँच ही नहीं पाया। और मुझे सबसे बड़ी दुख इस बात का है कि मेरी माता कभी मेरी सक्सेस को नहीं देख पाई। जब वो ट्वेल्थ क्लास में थे तभी उनकी मृत्यु हो गई और वो इतने बड़े सक्सेसफुल स्टार बनेंगे, इतनी छोटी उम्र पे, केवल चौंतीस साल की उम्र पे दोस्तों इतना बड़ा स्टार बनना, इनको बस यही दुख है कि मेरी सक्सेस को मेरी माता नहीं देख पाई। अच्छा अपने माता जी की भी परेशानियों को उन्होंने पॉइंट आउट किया है। Sushant Singh Rajput जी की जो मदर थी, उनका जो सबसे पहला बेटा था, उस बेटे की मृत्यु हो गई थी चार साल की उम्र पे। चार साल की उम्र पे पहला बेटा खत्म हो गया। आप सोचिए क्या हाल हुआ होगा उनकी माँ का। और उसके बाद चार बेटियाँ हुई और उसके बाद छठे बच्चे की तरह पैदा हुए Sushant Singh Rajput. तो अब आप समझ ही सकते हैं कि कितने पैम्पर और कितने स्पॉइल्ड हैं। ये खुद बोलते हैं कि I was totally pampered and I was spoiled. Okay, उसके बाद जैसे ही इनकी माता की मृत्यु हुई, Sushant Singh Rajput ने बोला कि एक लाइफ में वैक्यूम सा आ गया, चूँकि बस मेरी माँ ही एक ऐसे पर्सन थी जिसके साथ मैं अपनी पर्सनल बातों को शेयर करता था, उसके बाद मैंने ज्यादा किसी से अपनी पर्सनल बातों को शेयर नहीं किया। ये बोलना है Sushant Singh Rajput का। उसके बाद दोस्तों इन्होंने आपका Delhi college of engineering join करने से पहले ए आई ट्रिपल ई का एग्जाम दिया। ए आई ट्रिपल ई का एग्जाम तो भैया जो जो लोग इंजीनियरिंग की तैयारी करते हैं दो एग्जाम देते हैं, एक तो जेई एक ए आई ट्रिपल ई। और ए आई ट्रिपल ई में इनकी रैंक सेवन थी दोस्तों, मतलब समझ सकते हैं कि काफी टैलेंटेड थे, बहुत होशियार थे ये।
एक्चुअली में इनसे बोला जाता है, Sushant Singh Rajput ने अपने बारे में बताया कि जब मैं स्कूल में था ना तो मेरी कम्युनिकेशन स्किल्स ज़्यादा अच्छी नहीं थी। मैं पब्लिक में बहुत ज़्यादा बोल नहीं पाता था, मुझे बोलने में शर्म आती थी। तो मेरे पास बस एक चॉइस बनी थी, बची थी कि अगर मुझे आगे बढ़ना है तो मुझे अपने एकेडमिक्स को अच्छा करना होगा। ऐसा Sushant Singh Rajput का बोलना है। और उन्होंने एकेडमिक्स को इतना ज़बरदस्त किया कि भैया सातवीं रैंक ले गया ए I triple E में। और नेशनल ओलंपियाड विनर थे ये फिजिक्स में। और बाद में Delhi college of engineering join किया इन्होंने। Delhi college of engineering is one of the best colleges दोस्तों। मैंने भी इसका एग्ज़ाम दिया था, मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ था, बहुत सारे लोगों का नहीं होता है। हालाँकि दिल्ली कॉलेज ऑफ़ इंजीनियरिंग में प्रॉब्लम थी कि वहाँ पे जो दिल्ली के जो लोग हैं, उनके लिए कुछ रिजर्वेशन होता है। Maximum reservation Delhi college of engineering में उन बच्चों के लिए होता है जो दिल्ली के ही होते हैं, जिनके पास दिल्ली का रेजिडेंस प्रूफ होता है। तो दिल्ली कॉलेज ऑफ़ इंजीनियरिंग में इन्होंने अपने आप को एनरोल किया और कहा जाता है इन्होंने 11 नेशनल इंजीनियरिंग एग्ज़ाम्स को क्वालिफाई किया, जिसमें one of the top colleges थे, जैसे एक इंडियन स्कूल ऑफ़ माइंस है धनबाद में। माइंस के फ़ील्ड में सबसे बेस्ट कॉलेज है तो वहाँ पे भी इन्होंने क्वालिफाई किया दोस्तों। बट ये बाहर नहीं जाना चाहते थे, ये दिल्ली में ही रहना चाहते थे, इसलिए उन्होंने डीसीई को ज्वाइन कर लिया, दिल्ली कॉलेज ऑफ़ इंजीनियरिंग को ज्वाइन कर लिया। जब Sushant Singh Rajput Delhi college of engineering में पढ़ रहे थे तो उन्होंने क्या किया कि उसी समय पे शाइमक दाइवर शाइमक दाइवर बहुत फ़ेमस डांसर है दोस्तों, इनकी क्लासेस चलती थी दिल्ली में। तो शाइमक दावर की डांसिंग क्लासेस को ज्वाइन कर लिया Sushant Singh Rajput ने। और जब वो डांसिंग क्लासेस में जाने लगे तो डांस उनको एक नेचुरल आया। उनको बोला कि उनको डांस में बहुत इंटरेस्ट था। और उनके डांस क्लासिंग के जो कुछ बच्चे थे, वो भाई एक्टिंग क्लास भी जाते थे। तो बैरी जॉन की ड्रामा क्लासेस चलती थी। बैरी जॉन एक बहुत बड़े थिएटर डायरेक्टर हैं। ठीक है, थिएटर डायरेक्टर हैं और बहुत सारे मतलब यूके के हैं ये, बट इंडिया की एक्टिंग कम्युनिटी में काफ़ी एक्टिव है ये। तो भाई बैरी जॉन की ड्रामा क्लासेस चलती थी, इनके साथ के बहुत सारे लोग जो कि डांस क्लासेस में थे Sushant Singh Rajput के साथ, वो जाते थे इन एक्टिंग क्लासेस में। तो Sushant Singh Rajput ने बोला कि मैं भी चलता हूँ। तो Sushant Singh Rajput ने भी एक्टिंग क्लासेस ज्वाइन की और जब उन्होंने एक्टिंग क्लासेस ज्वाइन की, उनको लगा कि कुछ है इसमें, उनको मज़ा आने लगा उस चीज़ में। होता है ना कि एक इंसान का पैशन होता है, वो मज़ा उनको इंजीनियरिंग में नहीं आ रहा था, बट वहाँ आ रहा था। शामक दावर की क्लासेस के बारे में Sushant Singh Rajput ने बहुत कुछ बोला है। जब शामक दावर का बिगनर कोर्स शुरू किया Sushant Singh Rajput ने, तो शामक दावर को शुरू में ही Sushant Singh Rajput के अंदर कुछ नज़र आया। हालाँकि शामक दावर Sushant Singh Rajput से हमेशा ये बोलते थे कि तुम one of the best dancer नहीं हो, तुमसे अच्छे डांसर हैं, बट तुम में कुछ एक ऐसी बात है जो तुमको दूसरों से अलग करती है। ये शामक दावर ने बोला। 2005 में Sushant Singh Rajput मुंबई आए। क्या था कि फ़िल्म फेयर अवार्ड्स का फ़ंक्शन था और फ़िल्म फेयर अवार्ड्स में यश राज स्टूडियोज आए थे वो, ताकि फ़िल्म फेयर अवार्ड्स का जो फ़ंक्शन होता है उसमें डांस कर सके। तो आप देखते हैं ना कि आगे जो मेन एक्टर डांस करते हैं और पीछे की तरफ़ बहुत सारे सपोर्टिंग डांसर्स होते हैं, तो उसमें एक Sushant Singh Rajput भी थे। फ़िल्म फेयर अवार्ड जो हुए थे 2005 में, उसमें उन्होंने डांस किया था।
बाद में आपको पता है दोस्तों 2006 में कॉमनवेल्थ गेम्स हुए। तो उस 2006 के कॉमनवेल्थ गेम्स में एक कल्चरल प्रोग्राम हुआ, उस कल्चरल प्रोग्राम में भी डांसर्स की ज़रूरत थी तो उसके लिए भी Sushant Singh Rajput उस समय पे ऑस्ट्रेलिया गए और ऑस्ट्रेलिया में जाके उन्होंने डांस किया। और इस सब समय पे ये जो शायमक दावर थे, काफ़ी सपोर्ट था इनका इनको। शायमक दावर तो हमेशा ही बोलते थे कि तुम में कुछ ना कुछ है, बट ये मत समझो कि तुम बहुत अच्छे डांसर हो। तो ये सब चीज़ें दोस्तों चलती रही चलती रही। फिर एंड में देखेंगे दोस्तों कि अब एक तरफ़ में इंजीनियरिंग भी चल रही है। अब देखिए, इंजीनियरिंग का कोर्स आसान नहीं होता है और खासकर जब आप डीसीई जैसे कॉलेज से हो, दिल्ली कॉलेज ऑफ़ इंजीनियरिंग जैसे कॉलेज से इंजीनियरिंग कर रहे हैं, काफ़ी कॉम्पिटेटिव माहौल होता है वहाँ पे। और Sushant Singh Rajput एक साइड पे ये सब चीज़ें कर रहे हैं। तो जो पूरा ध्यान था Sushant Singh Rajput का, वो डांसिंग पे था, एक्टिंग पे था, उनको इंजीनियरिंग समझ में आ नहीं रही थी। तो सेमेस्टर्स में बैक वगैरह लग गई। तो Sushant Singh Rajput ने बोला कि भाई अब मेरे से ये दोनों चीज़ें नहीं हो पाएँगी। तो चार साल के अपने इंजीनियरिंग के कोर्स को तीन साल में छोड़ दिया Sushant Singh Rajput ने और वो परमानेंटली मुंबई आ गए। और मुंबई आने के बाद उन्होंने एक थिएटर ग्रुप ज्वाइन किया। इस थिएटर ग्रुप का नाम था एक जुते, ई की जे यू टी ई। ये नादिरा बब्बा, बब्बर का थिएटर ग्रुप था, इसको ज्वाइन किया और उसमें लगभग ढाई साल तक काम किया दोस्तों। इसके बीच में एक टीवी एडवर्टीजमेंट्स भी आते थे, उसमें भी Sushant Singh Rajput ने रोल किए काफ़ी सारे। तो आप देखोगे दोस्तों कि अब यहाँ पे टेलीविज़न कैरियर शुरू होगा आपका Sushant Singh Rajput का। टेलीविज़न में अब Sushant Singh Rajput आना शुरू होंगे। टेलीविज़न वाला कैरियर जो इनका है वो चलेगा लगभग 2012 तक, 2008 से लमसम 2012 तक चलेगा। शुरू शुरू में एक रोल मिला इनको, एक सीरियल आता था किस देश में है मेरा दिल, प्रीत जुनेजा का रोल मिला था उसमें इसको। तो इस सीरियल में बहुत शुरुआत में ही जो रोल था ना Sushant Singh Rajput का, उसको मार दिया गया, उनकी मृत्यु हो गई। लेकिन ये जो रोल था प्रीत जुनेजा का, ये लोगों के बीच में बहुत फ़ेमस हुआ, बहुत ही ज़्यादा फ़ेमस हुआ। और इतना ज़्यादा फ़ेमस हुआ कि जब कुछ एंड एपिसोड्स आएँगे ना आपके इस शो के, किस देश में है मेरा दिल, उसमें Sushant Singh Rajput की री एंट्री होगी एज अ स्पिरिट। एक आत्मा के फॉर्म में Sushant Singh Rajput को दिखाया जाएगा कि वो आके अपनी फैमिली की मदद कर रहा है, उसकी फैमिली बहुत डिफ़िकल्ट टाइम्स में है और एज अ स्पिरिट वो अपनी फैमिली को गाइड कर रहा है, मदद कर रहा है। तो ये आप कह सकते हैं कि टेलीविज़न डेब्यू था Sushant Singh Rajput का। उसके बाद Sushant Singh Rajput की एंट्री हुई पवित्र रिश्ता में। पवित्र रिश्ता तो बहुत फ़ेमस हुआ था। इनफैक्ट Sushant Singh Rajput ने एक स्टोरी बताई। उन्होंने बताया कि जब ये पवित्र रिश्ता सीरियल की कास्टिंग चल रही थी, तो इस सीरियल की कास्टिंग के दौरान ऑब्वियसली बात है बालाजी टेलीफिल्म्स का ये सीरियल था। बालाजी टेलीफिल्म्स में जब कास्टिंग कर रहे थे, उस समय पे जब ऑडिशन हुआ Sushant Singh Rajput का, तो जो एकता कपूर है, जो कि टेलीफिल्म्स की बॉस मानी जाती हैं, एकता कपूर ने Sushant Singh Rajput को देख के बोला कि मैं तुम्हें स्टार बना दूँगी।
ये खुद अपने इंटरव्यूज़ में Sushant Singh Rajput ने बताया है और पवित्र रिश्ता से सच में Sushant Singh Rajput स्टार बन गया। जो सबसे बड़ा एक्लेम्ड सक्सेस मिली है Sushant Singh Rajput को अपने टेलीविज़न कैरियर में, वो पवित्र रिश्ता से ही मिली है दोस्तों। ये भी खास बात है। फिर आगे देखेंगे अपनी बहुत सारे, आप कह सकते हैं कि एक्सपीरियंसेस को शेयर किया है Sushant Singh Rajput ने। कहा, Sushant Singh Rajput ने एक इंटरव्यू में अपने एक्सपीरियंस को भी शेयर किया कि वो ऐश्वर्या राय के साथ एज अ सपोर्टिंग डांसर जो डांस कर रहे थे, ऐश्वर्या राय इसमें लीड डांसर थी, पीछे सपोर्टिंग डांसर्स में एक Sushant Singh Rajput भी थे। तो उसमें एक सीन था जहाँ पे ऐश्वर्या राय को उनको ऊपर उठाना था। तो जब उन्होंने ऊपर उठाया तो ऐश्वर्या राय ने बोला कि मुझे ड्रॉप मत करना नाम लेके तो Sushant Singh Rajput को काफ़ी अच्छा लगा। तो होता है ना कि एक पर्सन जो कि बिहार की इतनी छोटी जगह से उठ के आया है और वो आज बॉलीवुड में एक तरीके से एंट्री मार रहा था वहाँ पे। तो एक सपना सा सच होता नज़र आ रहा है और बहुत जगहों पे देखेंगे, बंटी और बबली एक मूवी आई थी जिसमें रानी मुखर्जी थी और अभिषेक बच्चन थे, उसके एक गाने में अभिषेक बच्चन के पीछे नाचते हुए नज़र आए थे आपके Sushant Singh Rajput. फिर आप देखोगे दोस्तों, झलक दिखलाजा में, झलक दिखलाजा में आपको देखे Sushant Singh Rajput और माधुरी दीक्षित काफ़ी तारीफ़ करती थी Sushant Singh Rajput के और बैक स्टेज बहुत बार माधुरी दीक्षित ने बोला Sushant Singh Rajput से कि मुझे तुमसे डांस सीखना है। तो मतलब ये कुछ एक्सपीरियंस है Sushant Singh Rajput ने जो कि उन्होंने अपने टीवी शोज़ में अपने फैंस को बताए। 2011 के लगभग में इन्होंने बताया कि इन्होंने जो पवित्र रिश्ता सीरियल है उसको छोड़ दिया। फ़िल्मों में एंट्री कैसे हुई Sushant Singh Rajput की? इसी दौरान Sushant Singh Rajput अपने में वैल्यू एडिशन कर रहे थे, कई सारे फ़िल्म मेकिंग कोर्स किए इन्होंने, अपने आप को रेगुलरली वो वैल्यू एडिशन कर रहे हो। देखिए दोस्तों, यहाँ पे Sushant Singh Rajput को अच्छी खासी इंस्टेंट सक्सेस मिली है, एक तरीके की इंस्टेंट सक्सेस है दोस्तों। 2002 में बारहवीं कक्षा में थे, इनकी माताजी का देहांत हो गया। फिर ये दिल्ली आए, दिल्ली में आके इन्होंने तीन साल इंजीनियरिंग करी, उसके बाद छोड़ दिया, डांस कर रहे थे, टीवी सीरियलों में काम मिला और 2011 में इन्होंने टीवी सीरियलों को छोड़ भी दिया। उस समय पे इनकी लाइफ तब टर्न मारेगी जब इनको पहला मूवी का चांस मिलेगा। कह इन्होंने बताया Sushant Singh Rajput ने कि एक बार ये एक कॉफी हाउस में बैठे थे, एक कॉफी शॉप में बैठे थे और उस कॉफी शॉप में इनकी मुलाकात हुई मुकेश छाबड़ा से और मुकेश छाबड़ा ने इनको ऑन द स्पॉट ऑडिशन लेके शामिल किया अपनी नेक्स्ट मूवी में काय पोचे। काय पोचे में आपको एज अ क्रिकेटर नजर आएँगे। काय पोचे में राजकुमार राव भी हैं Sushant Singh Rajput के साथ। तो काय पोचे इनकी पहली मूवी थी और यहाँ से इनका जो मूवी का सफर है वो शुरू होगा Sushant Singh Rajput का। फिर उसके बाद इनको पीके मिलेगी। हालाँकि पीके में बहुत छोटा सा रोल है Sushant Singh Rajput का, शुरुआत में और एंड में थोड़ी देर के लिए रोल आता है, बट उस, उस रोल के लिए भी Sushant Singh Rajput को काफी स्ट्रगल करना पड़ा था, काफी मेहनत करनी पड़ी थी, काफी सारे ऑडिशंस देने पड़े थे। एक रोल जो कि मुझे काफी अच्छा लगता है दोस्तों Sushant Singh Rajput का, एक मूवी आई थी जिसमें Sushant Singh Rajput ने स्पाई का रोल किया था।
आपको याद होगा उस नाम उस मूवी का, उसका था डिटेक्टिव ब्योमकेश बख्शी। 2015 में आई थी ये मूवी। ये मूवी मैंने देखी थी, बड़ी अजीब सी लगेगी आपको। इसकी स्टोरी भी थोड़ी सी कंफ्यूजिंग है, एंड भी थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है, बट इसमें Sushant Singh Rajput की एक्टिंग मुझे काफी अच्छी लगी। जो सबसे बड़ा अपीयरेंस था Sushant Singh Rajput का, वो आप सबको पता है, M S Dhoni, the untold story. फिर उसके बाद बहुत सीन की मूवीज आई। तो आप देख सकते हैं कि दोस्तों जो सफर है Sushant Singh Rajput का, मैं ये नहीं बोलूंगा कि बहुत मुश्किल सफर है इनका, बट कुछ टफ डिसीजंस लिए उन्होंने अपने लाइफ के ऐसे की टाइम पे जिन्होंने उनकी लाइफ के डायरेक्शन को बदल दिया। सोचिए दोस्तों, बहुत सारे लोग होते हैं जो कि स्टार्ट ही नहीं कर पाते हैं अपने कैरियर में, और यहाँ पे Sushant Singh Rajput के कैरियर की बम्पर शुरुआत हुई थी। और यहाँ पे मैं एकेडमिक कैरियर की बात कर रहा हूँ। एकेडमिक कैरियर में देखेंगे उन्होंने डीसी में एंट्री मारी, जाने कितने इंजीनियरिंग कॉलेजेस फोड़ दिए, सातवीं रैंक ए आई ट्रिपल ई में। इससे आप समझ सकते हैं कि he was a very talented guy. Seventh rank थी आई ट्रिपल ई में, डीसी ज्वाइन करके, और फिर डीसी में पढ़ाई नहीं करी और तीन साल बाद छोड़ दिया उसको। ये एक बहुत टफ डिसीजन है और आसान नहीं इस डिसीजन को लेना। और उसके बाद उन्होंने अपना कैरियर बनाया, और अभी के लिए मैं बोलूंगा कि he was an established actor in Bollywood. 34 years age, 34 years क्या ही होती है फ्रेंड्स, बॉलीवुड में तो लोग 50-50 साल तक, 55-55 साल तक मेन लीड हीरो की तरह काम करते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अगर आप Sushant Singh Rajput की लाइफ को देखें तो बहुत कुछ इंस्पायरिंग है इनकी लाइफ का। एक बहुत अजीब इंसिडेंट हुआ है इनकी मृत्यु से पहले कि 8 जून को इनकी फॉर्मर मैनेजर थी दिशा सलियान, उनका भी मुंबई के मलाड वाले इलाके में फ्लैट था, फोर्टीन फ्लोर से उन्होंने छलांग मार के मृत्यु, अपनी मतलब उनकी मृत्यु हो गई 8 जून को। और 8 जून वो है और आज की डेट है। आज देखिए Sushant Singh Rajput ने सुसाइड कर लिया। बहुत सारे लोग ऑनलाइन इन दोनों चीजों को जोड़ रहे हैं। अब क्या सच है क्या गलत है ये तो पुलिस ही बताएगी, बट आप देख सकते हैं कि इनकी लाइफ से काफी कुछ इंस्पायरिंग सीखने को मिला है दोस्तों। तो I hope थोड़ा बहुत तो इंस्पायर आप हो ही होंगे Sushant Singh Rajput जी की बायोग्राफी से। I hope video आपको पसंद आई हो फ्रेंड्स, पसंद आई हो तो शेयर कर दीजिएगा। Thank you for watching, have a great day.